सो गाइस आप में से काफ़ी सारे लोग ये कमेंट कर रहे हैं कि हम लोगों ने ई एक्सपी कार्ड तो क्लेम कर लिया है, लेकिन बुया पास का फ्री रिवॉर्ड हम लोग क्लेम नहीं कर पा रहे। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कैसे आप लोग ई एक्सपी कार्ड को यूज़ करेंगे और कैसे बुया पास का फ्री रिवॉर्ड को क्लेम करेंगे। तो अगर आप भी जानना चाहते हो इस वीडियो को एंड तक जरूर से देख लेना। तो चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं और आपको बताते हैं आखिर कैसे आप लोग इसको यूज़ करेंगे और सारे रिवॉर्ड को फ्री में क्लेम करेंगे। तो उसके लिए आपको करना क्या है, सबसे पहले आप लोग को चले जाना है इवेंट सेक्शन पर। तो इवेंट सेक्शन में जैसे आप लोग जाएंगे तो आप लोग को देखने के लिए मिल जाएगा हेलो बीपी नाम का एक ऑप्शन। वहां पर जैसे आप लोग नीचे जाएंगे तो आप लोगों को देखने के लिए मिल जाएगा ई एक्सपी कार्ड, जिसको आपको क्लेम कर लेना है। और यहाँ पर आप लोग देख सकते हो मैंने क्लेम कर लिया। तो चलिए इसको कट करते हैं और आपको दिखाते हैं आखिर कैसे आप लोग इसको क्लेम करेंगे। तो इसको कट करने के बाद आपको जाना है बुया पास के अंदर। तो बुया पास के अंदर जैसे आप लोग जाएंगे तो आप लोगों को देखने के लिए मिल जाएगा यहाँ पर बुया पास का जितने भी सारे आइटम है वो। लेकिन फिलहाल अगर आप लोग यहाँ पर आएंगे तो आप लोगों को क्लेम का कोई भी ऑप्शन देखने के लिए नहीं मिलेगा। लेकिन ऊपर के रिवॉर्ड की अगर बात करें, जो फ्री रिवॉर्ड है उसके साइड में आप लोगों को थोड़ा सा एक शाइनिंग सा चीज़ देखने के लिए मिल जाएगा। तो इसको लेने के लिए आपको करना क्या है, फर्स्ट ऑफ ऑल मैं आपको वो बताता हूँ, जो ऊपर का रिवॉर्ड होता है वो हर बार फ्री होता है। तो ऊपर की रिवॉर्ड के साइड में आप लोग जो शाइनिंग देख रहे हो तो आपको इसको क्लेम करने के लिए सबसे पहले क्या करना होता है वो बता देता हूँ। तो इसके लिए आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना, बस ये जो आप लोग देख रहे हो रिवॉर्ड, इसके ऊपर आप लोग को टैप करना है। उसके बाद ये सारी चीज़ों को क्लेम करने के बाद फिर मैं आता हूँ जो नीचे का रिवॉर्ड है वो आखिर आप लोग क्लेम कैसे करेंगे। तो चलिए फर्स्ट ऑफ ऑल हम लोग करते क्या है, ऊपर के जितने भी सारे रिवॉर्ड है उनको क्लेम करते हैं और देखते हैं कि हम लोग को क्या क्या रिवॉर्ड मिलता है। फिर बात करेंगे नीचे का जो प्रीमियम रिवॉर्ड है वो हम लोग को फ्री में कैसे मिलेगा। तो देख सकते हो एक एक करके जैसे आप लोग जो शाइनिंग वाला चीज़ है उसके ऊपर जैसे टैप करेंगे तो आप लोग को ये सारा चीज़ है फ्री में मिलता जाएगा। फिलहाल आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर एक पैराशूट है जो मैंने क्लेम कर लिया है। इसके अलावा आप लोग देख सकते हो गन का बॉक्स है जिसके पास भी शाइनिंग सा दिख रहा है वो भी मैंने क्लेम कर लिया है। इसके अलावा आप लोगों को यहाँ पर गोल्ड का वाउचर देखने के लिए मिलेगा, वो मैंने क्लेम कर लिया है। इसके साइड में आप लोग देख सकते हो जितने भी सारे रिवॉर्ड था वो सभी मैंने कंप्लीट कर लिए है, क्लेम मेरा हो चुका। अब गाइस बात करते हैं जो कार्ड हम लोगों ने सोच के लिया था कि ये जो बुया पास का नीचे वाला रिवॉर्ड है वो हम लोग फ्री में लेंगे तो उसका क्या हो। तो गाइस मैं आपको साफ सीधी बता देता हूँ, यहाँ पर आप लोग को एक भी रिवॉर्ड फ्री में नहीं मिलने वाला है। मतलब हम लोगों ने क्या सोचा था, हमारे गेम के अंदर जो बैजेज वाला सिस्टम होता है वो रह जाएगा और ये जो कार्ड है इसको लेके हम लोग जो इलाइट पास का जो रिवॉर्ड होता है, जो अभी बुया पास बन चुका है, जो नीचे वाला हम लोग को अनलॉक करना होता है वो अनलॉक करेंगे। लेकिन ऐसा कुछ भी सीन नहीं है। बेसिकली फ्री फायर ने यहाँ पे गेम खेला है हम लोगों का माइंड के साथ, जो कि वो लोग नहीं करने वाले, लेकिन ऐसा उन्होंने बताया था। जो कार्ड आप लोगों ने क्लेम किया है उस कार्ड से आप लोगों को कुछ भी नहीं होने वाला, बस आपका लेवल बढ़ने वाला है और कुछ भी नहीं होने वाला है। कार्ड से हम लोगों ने सोचा था कि इलाइट पास का जो रिवॉर्ड होता है फिलहाल जो बुया पास बन चुके हैं वो हम लोग क्लेम करेंगे, लेकिन वो नहीं होने वाला। उसके लिए आप लोग को चाहिए डायमंड। और यहाँ पर अगर आप लोग बैजेस वाले सेक्शन पे आएंगे तो भाई साहब बैजेस को हटा दिया गया है।
बैजेस के जगह पर आप लोग देख सकते हो मिशन कंप्लीट करने के बाद आप लोग को मिलने वाला ये कार्ड। अब मुझे ये वाला सिस्टम बिल्कुल भी पसंद नहीं है। बाकी आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में बताना पहले का जो बैजेस वाला सिस्टम था वो ज़्यादा अच्छा था या फिर ये जो लेवल वाला सिस्टम। मतलब यार एक चीज़ तो लेवल हमारे पास है, दूसरा चीज़ को लेवल के अंदर लाने की क्या ज़रूरत थी ये मुझे समझ में नहीं आया। बाकी आप, आप लोगों को अगर समझ में आता है तो आप लोग बता सकते हो कमेंट सेक्शन में, लेकिन ये जो लेवल वाला सिस्टम है ये मुझे बिल्कुल भी समझ में नहीं आया। और यहाँ तक कि अगर आप लोग गेम खेलने के लिए जाएंगे तो वहां पर भी आप लोगों को लेवल देखने के लिए मिल जाएगा बोर्ड के अंदर कि किसका कितना लेवल है। मतलब दो लेवल बनाने की क्या ज़रूरत है मुझे बिल्कुल भी समझ में नहीं आया। और अगर आप लोगों को मेरी तरह गुस्सा आ रहा है गरेना पे तो कमेंट सेक्शन में गरेना को एक गाली तो ज़रूर से बनता है। बाकी गाइस यही था आज का छोटा सा वीडियो। हम लोगों ने जो सोचा था वो बिल्कुल भी नहीं हुआ। मुझे ये वीडियो बनाते हुए बहुत ज़्यादा दुख हो रहा है। बाकी आप लोगों को ये जान के कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर से बता देना। सो गाइस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, thank you.